केंद्र सरकार द्वारा NPS में सुधार कर लाई गई unified pension scheme यानी कि UPS से सरकारी कर्मचारी संतुष्ट नहीं हैं। देश भर के इक्यानवे लाख से अधिक सरकारी कर्मचारी पुरानी पेंशन की बहाली के लिए all India NPS employees federation यानी AINPSEF के बैनर तले एक राष्ट्रव्यापी आंदोलन चला रहे हैं। इस आंदोलन का नाम national mission for old scheme Bharat रखा गया है। National mission for old pension scheme Bharat के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर मंजीत सिंह पटेल ने बताया कि 17 नवंबर को नई दिल्ली में OPS बहाली के लिए पेंशन जय घोष महारैली की सभी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। पटेल का दावा है कि जंतर-मंतर पर होने वाली रैली में केंद्र एवं विभिन्न प्रदेशों की सरकारों के कर्मचारी भारी संख्या में शिरकत करेंगे। NPS कर्मियों का फोकस नाम पर नहीं बल्कि OPS की आत्मा पर है। फेडरेशन ने केंद्र सरकार से मांग की है कि पेंशन की गणना 25 वर्ष के स्थान पर 20 वर्ष में की जाए और कर्मचारी के अंशदान पर जीपीएफ की मान्यता रहे ताकि वो कर्मी को पूरा वापस मिल जाए। पेंशन जय घोष महारैली का समय दोपहर 12 बजे रखा गया है। बता दें कि इस साल जब केंद्र सरकार ने NPS में सुधार कर एक नई पेंशन योजना यानी कि unified pension scheme को लागू करने की घोषणा की थी, हालांकि सरकार ने इसे अगले वर्ष पहले अप्रैल से लागू करने की बात कही है। अखिल भारतीय रक्षा कर्मचारी महासंघ AIDEF ने प्रधानमंत्री द्वारा बुलाई गई कर्मचारी संगठनों के प्रतिनिधियों की बैठक का बहिष्कार किया था। वजह थी AIDEF की मांग, पुरानी पेंशन की बहाली की मांग लगातार कर रहा था AIDEF और इसके बाद जब उस पर चर्चा नहीं हुई तो फिर उसके बाद उन्होंने बहिष्कार कर दिया। कर्मचारियों को NPS में सुधार या कोई नई पेंशन योजना मंजूर नहीं है। दूसरे कर्मचारी संगठनों ने भी UPS पर नाखुशी अपनी जताई है। इसके कुछ दिन बाद ही NMOPS के 26 सितंबर को देश के सभी जिला मुख्यालयों पर विरोध प्रदर्शन आयोजित किया गया। इनकी मांग थी कि कर्मचारियों को पुरानी पेंशन ही चाहिए। अखिल भारतीय रक्षा कर्मचारी महासंघ AIDEF के सदस्यों ने तो 2 अक्टूबर को प्रतिज्ञा ली थी कि जब तक वे गैर अंशदायी पुरानी पेंशन योजना हासिल नहीं कर लेते तब तक वे चैन से नहीं बैठेंगे। इनके अलावा रेलवे के विभिन्न कर्मचारी संगठनों ने भी unified pension scheme के विरोध में खड़े होने का फैसला किया था। वे भी आवाज लगातार बुलंद कर रहे हैं। AIDEF के महासचिव सी श्री कुमार का कहना था कि कर्मचारियों ने UPS के खिलाफ अपने आंदोलन को दोबारा से प्रारंभ करने का निर्णय लिया है। अंशदायी पेंशन योजना UPS का पुरजोर विरोध किया जाएगा। पिछले 20 वर्षों से केंद्र सरकार और राज्य सरकार के कर्मचारी अंशदायी पेंशन योजना के खिलाफ लड़ रहे हैं। उनकी मांग गैर अंशदायी पुरानी पेंशन योजना को फिर से बहाल कराना है। सरकारी कर्मचारियों के पास अब यही एक विकल्प बचा है कि वे UPS में शामिल हो या NPS में बने रहें। बताओ श्री कुमार, UPS कुछ नहीं है बल्कि NPS का विस्तार है। राज्य सरकार के कर्मचारी संगठनों ने भी UPS को खारिज कर दिया है। कई राज्यों में रैलियों और विरोध कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। वे UPS को स्वीकार नहीं कर सकते हैं। वजह यह है कि एक अंशदायी प्रकृति की योजना है। कर्मचारियों की संचित निधि जिसमें उन्होंने 3 दशकों से अधिक समय तक योगदान दिया है उसे वापस नहीं लौटाया जाएगा, भले ही पेंशन की पात्रता 25 साल रखी गई है।
लेकिन कर्मचारियों को पेंशन 60 साल की उम्र के बाद ही मिलेगी। पुरानी पेंशन योजना में मिलने वाले कई लाभ NPS UPS में नहीं मिलते हैं। UPS में सामाजिक सुरक्षा नहीं मिलती है। National mission for old pension scheme Bharat के अध्यक्ष मंजीत सिंह पटेल ने बताया कि 20 वर्षों की नौकरी के बाद भी 50 प्रतिशत पेंशन का आधार सुनिश्चित बनाया जाए। कर्मचारी अंशदान की ब्याज सहित यानी जीपीएफ की तरह वापसी हो। वीआरएस यानी अनिवार्य सेवानिवृत्ति पर संपूर्ण राशि की वापसी सुनिश्चित की जाए। पटेल कहते हैं कि केंद्र सरकार को ये अपनी मांगे माननी पड़ेंगी। 17 नवंबर को जंतर-मंतर पर हो रही रैली में देश भर से लाखों कर्मचारी भाग लेंगे। इनमें दिल्ली, जम्मू कश्मीर, पंजाब, हिमाचल, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, हरियाणा, गुजरात, असम, मेघालय, नागालैंड, सिक्किम, तमिलनाडु, चंडीगढ़, महाराष्ट्र सहित अन्य प्रदेशों के अलावा केंद्रीय कर्मचारियों के संगठन भी शामिल होंगे। पटेल कहते हैं, हमने पहले भी रणनीतिक रूप से सरकार को कदम दर कदम NPS पर झुकाया है। केंद्र सरकार को NPS पर पीछे हटना पड़ा है। अब पुरानी पेंशन के मामले में कर्मचारियों की दो महत्वपूर्ण डिमांड बची है। पहली है कि पेंशन की गणना 25 वर्ष के बजाय 20 वर्ष हो और दूसरी कर्मचारियों के अंशदान पर जीपीएफ की मान्यता रहे ताकि वो कर्मियों को पूरा वापस मिल जाए। ये दोनों मुद्दे इस बार 17 नवंबर की रैली के बाद हल हो जाएंगे। पेंशन तो हूबहू पुरानी पेंशन ही लेकर के रहेंगे, उसका नाम OPS नहीं होगा। बतौर पटेल नाम तो पहले भी OPS नहीं था, नाम कुछ भी हो सकता है। हमारा फोकस नाम पर नहीं है बल्कि OPS की आत्मा पर है। कर्मचारियों का सरकार के लिए सुझाव है, नाम चाहे कुछ भी रख लो, लेकिन उन्हें OPS के सभी प्रावधानों का फायदा देना पड़ेगा। एआईडीएफ के महासचिव श्री श्री कुमार ने बताया कि गांधी जयंती के दिवस पर एआईडीएफ के प्रत्येक सदस्य ने शपथ ली थी कि एक रक्षा नागरिक कर्मचारी विनाशकारी NPS और UPS के अंशदायी पेंशन से मुक्त होने के लिए सभी संघर्षों और आंदोलनों में शामिल होने के लिए प्रतिबद्ध है। वह सीसीएस पेंशन नियम 1972 अब के 2021 के तहत गैर अंशदायी पेंशन प्राप्त करने के लिए सभी ट्रेड यूनियन एक्शन कार्यक्रमों का समर्थन करते हैं और उनमें भाग लेंगे। कर्मचारियों ने प्रतिज्ञा की कि वे जब तक गैर अंशदायी पुरानी पेंशन योजना हासिल नहीं कर लेते हैं तब तक वे चैन से नहीं बैठेंगे। सभी कर्म सभी सरकारी कर्मचारियों की इस वास्तविक और उचित मांग को वास्तविकता में बदलने के लिए वे सब एक हैं। इस बाबत दूसरे कर्मचारी संगठनों से भी चर्चा हो रही है। पुरानी पेंशन की बहाली के लिए आंदोलन को आगे बढ़ाया जा रहा है। देखना दिलचस्प होगा कि 17 नवंबर का जो आंदोलन जंतर-मंतर पर आयोजित होने जा रहा है उसका असर केंद्र की सरकार पर कितना होता है और जो कर्मचारी संगठनों की तरफ से दावा किया जा रहा है उसमें सरकार कितना खरा उतरती है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।